जो हम पढ़ रहे हैं गणित, आओ करें और सीखे, जो कि छह से आठ के बच्चों के लिए गणित की वर्क बुक है, जिसमें गणित का सारा बेसिक दे रखा है। और आज हम इसमें पढ़ेंगे, आज हम इसमें पढ़ेंगे पेज नंबर 140 ठीक है, पेज नंबर 140 पर अभ्यास जो 124 है, यह पढ़ेंगे। दिनांक आप लिख लोगे बच्चों। और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो बच्चों, यहाँ पर जो उप अवधारणा दे रखी यह है महत्तम समापवर्तक। ठीक है, महत्तम समापवर्तक निकालने की अवधारणा दे रखी है कि महत्तम समापवर्तक कैसे निकालते हैं। ठीक है तो यहाँ पर प्रश्न पहला है, महत्तम समापवर्तक को एच सी एफ़ भी कहते हैं। ठीक है ठीक है H C F highest common factor. ठीक है, अब प्रश्न जो पहला दे रखा है, निम्नलिखित संख्याओं के महत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। ठीक है एच सी एफ़ ज्ञात करना, महत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। तो इसे ज्ञात करने के लिए देखो यहाँ दे रखा हमें चार और आठ के महत्तम समापवर्तक ज्ञात करने हैं। ठीक है, चार और आठ के महत्तम समापवर्तक ज्ञात करने हैं। तो चार के गुणनखंड लिखना है पहले हमें, और फिर आठ के गुणनखंड लिखना है, और फिर हम एच सी एफ निकालेंगे। तो हम इस सवाल को करते जाएँगे और एच सी एफ निकालने का तरीका भी सीख लेंगे। तो एच सी एफ जिन दो संख्याओं का निकालना हो तो सबसे पहले हमें उनके गुणनखंड लिखना होंगे। ठीक है, गुणनखंड लिखना हमें आता है बच्चों। तो गुणनखंड वे संख्या होती है जिनका भाग इसमें पूरी तरह से चला जाएगा। ठीक है, तो चार के गुणनखंड वे संख्याएँ होगी जिन संख्याओं का भाग चार में पूरी तरह से चला जाएगा। तो चार चार में किस किस संख्या का भाग जा सकता है बच्चों? तो चार देखो, एक, दो, तीन और चार, ये चार है। ठीक है, तो चार से बड़ी संख्याओं का तो भाग इसमें जाएगा नहीं, चार के बाद पांच आ जाएगी, इसका भाग तो चार में जाएगा नहीं। तो किन किन संख्याओं का भाग जा, जा सकता है? तो सबसे पहले एक, तो एक का भाग तो हर संख्या में चला जाता है, तो एक जो है हर संख्या के गुणनखंड में होती ही है। तो क्या दो का भाग चार में चला जाएगा? तो हाँ, दो का पहाड़ा दो बार बोलेंगे, दो दूनी चार हो जाएगा, तो दो का भाग चार में पूरी तरह से चला जाएगा। तो क्या तीन का भाग चार में जाएगा? तो नहीं, तीन का भाग नहीं जाएगा। जैसे कि ये ये चार है, ठीक है, चार है, चार में तीन का भाग लगाएंगे, तीन, तीन एकम तीन, तो यहाँ तो एक शेष बच गया। अब एक तो छोटी संख्या है, इसमें तीन का भाग जाएगा ही नहीं, तो यहाँ तो शेष बच गया है, फिर हमें दशमलव लगा के करना पड़ेंगे। तो इस तरह से पूरी तरह से भाग नहीं गया। ठीक है, दशमलव लगा के करेंगे मतलब पूरी तरह से भाग नहीं गया। वही संख्याएं करेंगे जिनका पूरी तरह से बिना दशमलव लगाए भाग चला जाता, तो इसमें नहीं जा रहा, एक शेष बच गया है। तो इस तरह से तीन का जो भाग है चार में पूरी तरह से नहीं जाता है। और चार का भाग, तो चार का भाग तो चार में चला जाएगा, चार एकम चार हो जाएंगे। और पांच, पांच का भाग नहीं जाएगा क्योंकि पांच बड़ी संख्या हो जाएगी, चार छोटी संख्या है।
ठीक है तो इस प्रकार इसके जो गुणनखंड होंगे, इसके जो गुणनखंड होंगे चार के वो होंगे एक, दो और चार। ठीक है, एक, दो और चार, ये चार के गुणनखंड हो गए। उसी प्रकार अब हम आठ के गुणनखंड करेंगे तो आठ में किन किन संख्याओं का भाग चला जाएगा? तो आठ में चला जाएगा एक का, ठीक है, दो का भी चला जाएगा, दो चौक आठ होंगे, पूरी तरह से चला जाएगा। तीन का नहीं जाएगा, ठीक है, तीन के पहाड़े में आठ नहीं आते हैं, और चार का, चार दूनी आठ होते हैं तो चार का भाग पूरी तरह से चला जाएगा। चार के बाद जाएगा आठ का, क्योंकि और किसी संख्या में आठ नहीं आता है। तो इस प्रकार हमने इनके गुणनखंड लिख दिए, दोनों संख्याओं के चार के गुणनखंड लिख दिए और आठ के भी गुणनखंड लिख दिए हैं। अब हमें एचसीएफ निकालना है। एचसीएफ मतलब है महत्तम समापवर्तक या हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। हाईएस्ट मतलब बड़ा, ठीक है, महत्तम मतलब बड़ा कॉमन फैक्टर निकालना है। तो इनमें जो समान जो फैक्टर आ रहे हैं या समान गुणनखंड जो आ रहे हैं, तो कौन कौन से समान है? एक इसमें भी है, एक इसमें भी है, दो है इसमें, दो इसमें भी है और चार इसमें भी, चार इसमें भी, आठ इसमें, इसमें नहीं है। तो तीन जो है, तीनों जो कॉमन है, है ना, एक दो और चार जो है, एक दो और चार, ये तीन संख्या दोनों में कॉमन है, लेकिन हमें क्या चाहिए? हाईएस्ट चाहिए, सबसे बड़ा वाला चाहिए। तो सबसे बड़ा क्या है? चार है। तो यहाँ पे एच सी एफ जो है चार और आठ का एच सी एफ मतलब महत्तम समापवर्तक हो जाएगा चार। ठीक है, क्या हो जाएगा? चार। इस प्रकार का जो अगला सवाल है इसमें हमें करना है चौबीस और छह के। ठीक है, चौबीस और छह के जो है हमें महत्तम समापवर्तक लिखना है। तो सबसे पहले हमें चौबीस के गुणनखंड लिखना पड़ेंगे। तो चौबीस के गुणनखंड लिखने के लिए हम वो वो संख्या लिखेंगे जिनका भाग चौबीस में पूरी तरह से चला जाता है। तो सबसे पहले एक तो हर संख्या के गुणनखंड में आती ही है, एक के बाद किसका भाग चला जाएगा चौबीस में? तो दो का, ठीक है, दो का भाग चला जाएगा। तीन का, तीन के पहाड़े में तीन अट्ठे चौबीस होते हैं, ठीक है। अब चार का, चार छंग चौबीस होते हैं, पांच का नहीं जाएगा क्योंकि पांच का भाग तो केवल उन संख्याओं में जाता है जिनके आखिरी में जीरो और पांच होते हैं। तो इस तरह की चीजें हम पहले पढ़ चुके हैं बच्चों, आपने यदि वो वीडियो नहीं देखे हो तो चैनल के प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हो। पांच का नहीं जाएगा, छह का चला जाएगा, छह चौक चौबीस होते हैं। फिर सात का नहीं जाएगा, आठ का जाएगा, आठ तिया चौबीस होते हैं, और बारह दूना चौबीस होते हैं, और फिर चौबीस का, ठीक है। तो इस प्रकार हमने चौबीस के जो गुणनखंड लिख दिए हैं। अब छह के गुणनखंड लिखेंगे तो छह के होंगे एक, ठीक है, एक के बाद आ जाएगा दो, है ना, फिर तीन, तीन का पहाड़ा दो बार बोलते तो तीन दूना छह, तीन के बाद आ जाएंगे छह, ठीक है, छह। तो अब हमें यहाँ पे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर या एचसीएफ लिखना है तो महत्तम समापवर्तक लिखना है तो हम देखेंगे कि ऐसे कौन से कॉमन फैक्टर है, ठीक है, समान तो है लेकिन ऐसा कौन सा है जो सबसे बड़ा है। तो कॉमन फैक्टर यहाँ पे कौन कौन से, एक इसमें भी, एक इसमें भी, दो इसमें भी, दो इसमें भी, तीन इस, तीन इसमें भी है, तीन इसमें भी है। अब इसके बाद इसमें छह है और इसमें भी छह है, ठीक है। तो इनके जो कॉमन फैक्टर हुए या समान जो गुणनखंड है वो कौन कौन से हैं, एक है, दो है, तीन है और छह है। लेकिन इनमें सबसे बड़ा कौन सा है, तो छह है, तो इसका उत्तर आएगा छह, ठीक है, छह उत्तर आ जाएगा इसका। अब अगला जो सवाल है इसमें प्रश्न नंबर जो तीसरा है, इसमें चौदह और सोलह के गुणनखंड करने हैं। तो चौदह के जब हम गुणनखंड करेंगे तो कौन कौन से आ जाएँगे, एक, ठीक है, दो, क्योंकि दो साती चौदह हो जाएगा, तीन के पहाड़े में चौदह आता नहीं है, पांच में नहीं आता है, छह में भी नहीं आता, तो सात, सात दूनी चौदह, आठ नौ दस इसमें नहीं आएंगे और फिर आ जाएगा चौदह। उसी प्रकार सोलह के गुणनखंड करेंगे तो हो जाएंगे एक, फिर दो, तीन में नहीं आएगा, चार में आता है, चार चौक सोलह हो जाएंगे, पाँच छह सात आठ हो जाएगा, है ना, आठ दूनी सोलह हो जाएंगे और फिर आ जाएगा सोलह ही। तो इस प्रकार इनके जो कॉमन फैक्टर या गुणनखंड जो समान है वो कौन कौन से है, एक दोनों में है, दो भी दोनों में है और, और, और कोई सी भी संख्या दोनों में कॉमन नहीं है, ठीक है। तो इसमें सबसे बड़ा, सबसे बड़ा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर या महत्तम समापवर्तक हो जाएगा दो, ठीक है, दो। तो इसके उत्तर आएगा महत्तम समापवर्तक है दो। अब अगला जो सवाल है चौथा, तीस और पांच के गुणनखंड हमें लिखने, तीस और पांच के। तो तीस के, के गुणनखंड जब हम लिखेंगे तो कौन कौन से हो जाएंगे, एक, ठीक है, दो, क्योंकि दो का भाग तीस में चला जाता है, फिर तीन आ जाएगा, चार, चार का भाग नहीं जाएगा पूरी तरह से, पांच हो जाएंगे, छह हो जाएगा, फिर आठ नहीं आएगा, अब आ जाएंगे दस, ठीक है, दस के बाद पंद्रह, पंद्रह दूना तीस होता और फिर आ जाएंगे तीस, ठीक है। उसी प्रकार पांच के गुणनखंड करेंगे तो पांच के गुणनखंड क्या होते हैं, एक, ठीक है, एक के बाद तो दो का भाग नहीं जाता, तीन का नहीं जाएगा, चार का भी नहीं जाएगा और पांच का जाएगा, ठीक है। तो पांच के बाद तो और किसी संख्या का जाएगा नहीं क्योंकि वो संख्या इससे बड़ी हो जाएगी। तो अब इनका जब हम जो समान गुणनखंड हाईएस्ट वाला निकालेंगे, महत्तम समापवर्तक निकालेंगे, तो इनमें कौन कौन से कॉमन है, एक तो है ही सही सभी में और फिर है पांच, तो इसका जो महत्तम समापवर्तक होगा वो हो जाएगा पांच, ठीक है, पांच। संख्या तीस और बयालीस, तो तीस के गुणनखंड कौन कौन से हो जाएंगे, तो तीस के गुणनखंड हो जाएंगे एक, फिर दो, क्योंकि दो का भाग तीस में चला जाएगा, तीन तीन का भाग भी चला जाता है, ठीक है, फिर चार नहीं आएगा, पाँच, ठीक है, पाँच छंग तीस, पाँच के पहाड़े में ही तीस आ जाता है, छ और सात सात नहीं आएगा बच्चों, छह छह पंचानी तीस होते हैं। सात नहीं आएगा, आठ भी नहीं आएगा, नौ भी नहीं आएगा, अब आ जाएगा दस, ठीक है, दस और फिर पंद्रह और फिर तीस, ठीक है। इसी प्रकार बयालीस के गुणनखंड हम करेंगे तो बयालीस के गुणनखंड हो जाएँगे एक, दो, ठीक है, तीन का भाग भी चला जाएगा इसमें, फिर चार का भाग नहीं जाएगा, पाँच का नहीं, छह छह सात बयालीस होते हैं, सात छह बयालीस होते हैं, सात सात के बाद हो जाएँगे चौदह, ठीक है, चौदह के पहाड़े में बयालीस आते हैं, चौदह के बाद इक्कीस, ठीक है, इक्कीस का पहाड़ा दो बार बोलेंगे तो पूरी तरह से कट जाएगा और फिर आ जाएँगे बयालीस। तो अब इन संख्याओं का जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा, जो दोनों में समान आ रही वो हाईएस्ट संख्या कौन सी, एक दो तीन, एक दो तीन दोनों में आ रहे हैं। अब छह इसमें है, छह इसमें भी है, ठीक है। अब इसके आगे क्या है, आगे कोई सी भी संख्या कॉमन नहीं है, तो यहाँ पे इसका उत्तर आ जाएगा छह, ठीक है। छह जो है इसका जो है महत्तम समापवर्तक है। तो महत्तम समापवर्तक वास्तव में वह संख्या होती है जिसका भाग उन दोनों ही संख्या में चला जाता है, ठीक है। तो छह का भाग यदि हम लगाएँगे तो तीस में भी चला जाएगा और बयालीस में भी चला जाएगा। इस प्रकार हमने महत्तम समापवर्तक के सवाल जो कि पेज नंबर 140 पर थे हमने कर लिए हैं, आपको समझ में आ गए होंगे।